अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं वकार लुंड यूट्यूब चैनल और जिन जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जहाँ जो दोस्त मेरे चैनल पर अभी न्यू है तो उन दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आप लोगों को पता है कि मैंने अपने जो दो तीन पिछले प्रोग्राम किए थे, उनमें मैंने आपको बताया था कि ये अपोजिशन की जो तहरीक है या पीडीएम के जो जलसे हैं, उनको अपनी जो लैंग्वेज है, खुसूसन नवाज़ लीग या मियाँ नवाज़ शरीफ को जो अपनी लैंग्वेज है, वो चेंज करनी पड़ेगी। अगर नहीं की तो आगे चल के इनके लिए दुश्वारियाँ बढ़ेंगी अपोजिशन के लिए। तो वो मेरी बातें अभी बिल्कुल सही सिमत की तरफ जा रही हैं और जो है अपोजिशन को आगे जलसे करना मुश्किल पड़ सकता है और पीडीएम को शायद ही पंजाब में जलसों की इजाज़त ना भी मिले, क्योंकि वो खुलकर अभी पाक आर्मी के ख़िलाफ़ या इदारों के ख़िलाफ़ बोलना शुरू कर दिया है। उधर आप देखें वफाकी हुकूमत को तो वो बौखलाहट का शिकार है और बिल्कुल वो जो है आ, मुझे समझ में नहीं आता कि हुकूमत का काम होता है बर्दाश्त करना, अपोजिशन की बातों को बर्दाश्त करना और आ, कुछ बातों पे अमल करना होता है। लेकिन यहाँ पे तो टोटली जो है मुझे एक सिस्टम ही सारा चेंज नज़र आ रहा है। अपोजिशन तो चलो ठीक है, लेकिन हुक्मरान जमायत के जो वज़रा हैं वो असेंबली फ्लोर पे आकर ऐसी ऐसी बातें करते हैं जो एक आ, आ, मतलब अनारकी फैलने के बयानात देते हैं, अपोजिशन को एक आ, मतलब गुस्सा दिलाने वाली बातें करते हैं, जिसमें फिर अपोजिशन भी गुस्सा में आ जाती है और फिर वो भी हमारे इदारों पे बात करती है। तो मैंने अपने फेसबुक प्रोफाइल पे भी एक स्टेटस डाला था कि जो सियासतदान हैं उनके रोज़ के झगड़े और अब जो है असेंबली फ्लोर्स पे फ़ौज के ख़िलाफ़ या फ़ौज के हक़ में जो बातें हैं वो करते हैं, तो मतलब ये जो है एक अच्छा मैसेज नहीं जा रहा दुनिया में कि हमारे सियासतदान जो हैं वो आ, मतलब कभी कोई आर्मी के हक़ में बोलता है, कभी कोई आर्मी के मुखालफत में बोलता है, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए क्योंकि फ़ौज इस सारे सिस्टम से बाहर है तो उसको बाहर ही रहने दें। और अयाज़ सादिक साहब ने जो बयान दिया था असेंबली फ्लोर पे, तो मतलब हमने तो देखा था कि उस टाइम पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ी कामयाबी अचीव की थी, एक बहुत बड़ा मतलब भारत को जो है वो ललकार के उनको चैलेंज दे के फिर सरप्राइज़ दिया और फिर उनका एक जो है वो वो भी किडनैप कर लिया था, पायलट किडनैप कर लिया था अभिनंदन के रूप में, फिर वो वापस किया तो फिर वो दुनिया के सामने यही कुछ आया कि जो है वो अपोजिशन ने एक सॉरी पाक आर्मी ने जो है वो एक बड़ा एक ज़बरदस्त जो है वो भारत को जवाब दिया था और बड़ा ज़बरदस्त जो है वो एक कामयाबी हासिल की थी। लेकिन जो है अभी अभी जो इमरान खान साहब हैं वो भी मेरे को बौखलाहट का शिकार नज़र आते हुए नज़र आ, आ रहे हैं मुझे। वो भी एक मुकम्मल बौखलाहट का शिकार हो गए हैं और वो हर कीमत पे मतलब एक सियासी मुखालफत होती है वो अपनी जगह पे, लेकिन यहाँ पे मैंने ये नोट किया है, मैंने ये देखा है या मेरे ज़राए के मुताबिक ये बातें हैं कि इमरान खान साहब जो है वो एक अना का मसला बना के बैठ गए हैं और एक मतलब पर्सनल बन गए हैं और उनको हर कीमत पे जो है वो नवाज मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो वापस चाहिए। और मेरे को ये भी सुनने में आया है कि अगर मियाँ नवाज़ शरीफ वापस नहीं आते या गिरफ़्तारी नहीं होती तो फिर उनका लंदन में भी रहना मुश्किल हो जाएगा और वहाँ भी लोग जो हैं वो एहतजाज करेंगे, वहाँ पे लोग जो हैं उसके ख़िलाफ़ एहतजाज करेंगे, वहाँ पे मियाँ साहब के साथ बहुत कुछ हो सकता है। मेरा मतलब है कि उन पे आ, मतलब स्याही या ऐसे किस्म के जो हरकत होती हैं माजी में भी हो गई हैं सियासतदानों के साथ, ये हरकत भी हो सकती हैं मियाँ नवाज़ शरीफ के साथ। और आप देखें तो अयाज़ सादिक साहब के बयान के बाद कुछ नवाज़ लीग रहनुमाओं की जो है वो ये थी कि ये बयान नहीं देना चाहिए था, लेकिन उसके बाद जो हुकूमत का रिएक्शन आया और हुकूमत ने केस दाखिल करने या ऐसे ऐसे कोई धमकी देने की बात कर दी, तो उसके बाद हमने नोट किया, हमने देखा कि नवाज़ लीग की पूरी जो पार्टी है, पूरी क़यादत है और पूरे जो नवाज़ लीग का वर्कर है वो अयाज़ सादिक साहब के साथ खड़े हो गए हैं और वो हर कीमत पे अयाज़ सादिक साहब के साथ खड़े हैं। आज भी आप मरियम नवाज़ साहिबा का जो बयान सुन रहे थे या जो वो अपने यूथ के जो कारकुनान हैं उनके या कारवां शेरान, पता नहीं ऐसा कोई उनका नाम है, तो उनको ख़िताब में भी यही कर रही थी कि अयाज़ सादिक साहब के साथ हम खड़े हैं और खड़े रहेंगे। तो ये सारी बातें हम देखें तो इन बातों में, सारे मामलों में हुकूमत भी जो है वो फ़ौज को बीच में ला रही है और अपोजिशन जो है वो भी फ़ौज को बीच में ला रही है। लेकिन इस सारे मामले में जो इस वक्त हुकूमत और नवाज़ लीग के दरमियान जो कुछ अभी चल रहा है उसमें पीडीएम से ताल्लुक़ रखने वाली एक अहम जमायत जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, वो किनारा कशी में नज़र आ रही है और वो जो उनका बिलावल भुट्टो साहब का जो पूरा ध्यान है वो इस वक्त जो है वो है गिलगित बल्तिस्तान की इलेक्शन पे। वहाँ पे वो दिन रात जलसे, बड़े बड़े जलसे कर रहे हैं और वहाँ पे वो मेहनत कर रहे हैं और यहाँ से मतलब जो है इस सारे गर्मा गर्मी से वो इस वक्त किनारा कशी पे हैं और इतना कोई ख़ास ध्यान नहीं दे रहे। और उसका जो भी इस वक्त उसने डेरे डाले हैं तो वो गिलगित बल्तिस्तान की इलेक्शन पे डाले हैं और वहाँ पे वो बैठे हैं। तो मेरे ख्याल में जो है वो अपोजिशन में भी कोई सच्चाई नज़र नहीं आती। बिलावल भुट्टो साहब जो है वो अपनी एक सिस्टम में जाना चाहते हैं और वो किसी कीमत भी इदारों के साथ झगड़ा नहीं चाहते। इसी तरह जो है वो नवाज़ लीग जो है वो बिल्कुल इदारों के साथ झगड़ा चाहते हैं। और आज जो है वो एक हुकूमत के लिए एक बड़ा सरप्राइज़ और मैं भी देख के बड़ा सरप्राइज़ हो गया कि एक और तहरीक ने जन्म ले लिया और वो तहरीक जो है हुकूमत के लिए बड़ी ख़तरनाक साबित हो सकती है, वो है जमात इस्लामी की तहरीक। हुकूमत मिटाओ तहरीक जो उन्होंने शुरू किया, आज वो शायद फाटा में या कहीं पे वहाँ पे उनके एक जलसा था और लाखों की तादाद में लोग मुझे नज़र आए उस जलसे में। तो ये जो अगर ये तहरीक भी चलती है हुकूमत के लिए तो हुकूमत के लिए अभी चलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। एक तरफ पीडीएम जो है आ, मतलब अपोजिशन का जो इत्तेहाद है वो है तो एक तरफ जमात इस्लामी जो है वो भी अभी हुकूमत के ख़िलाफ़ जो हो गई है और हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक उन्होंने भी शुरू कर दिया है। तो वो जमात इस्लामी की तहरीक को मैं जो है बड़ा ख़तरनाक देख रहा हूँ और वो आ, उनके जो लोग हैं बड़े ख़तरनाक हो सकते हैं क्योंकि वो उन उसने कहा कि अगर हम इस्लामाबाद में धरना देंगे तो मौलाना फ़ज़लुर रहमान की तरह हम वापस नहीं जाएंगे। तो आप समझ सकते हैं कि अगर जमात इस्लामी ने धरना दिया तो फिर वो इस्लामाबाद को जाम कर देंगे और हुकूमत का चलना मुश्किल हो जाएगा। अगर इसी तरह अगर आप उसी टाइम अगर देखें आप पीडीएम भी हुकूमत को टफ टाइम देती है तो फिर हुकूमत के लिए मसाइल बढ़ेंगे। इसलिए इमरान खान साहब को जो है वो अपोजिशन से बात करनी होगी। अगर अपोजिशन से बात नहीं करते तो जमात इस्लामी जो भी अपोजिशन में ही है लेकिन उसका अपना एक अलग तहरीक है तो उनसे बात करनी होगी। किसी ना किसी को जो है वो इमरान खान साहब को उनको जो है वो राज़ी करना पड़ेगा। अगर इन दोनों तहरीक का एक ही टाइम पे अगर तहरीक चल पड़ती है और एक ही टाइम पे अगर धरने हो जाते हैं तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा। जैसे आपने माजी में देखा था कि इमरान खान साहब और ताहिरुल कादरी साहब के जो रैलियाँ थी वो एक ही टाइम पे आ गई थी इस्लामाबाद में, तो हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ी मुश्किल खड़ी हो गई थी। लेकिन वो उस टाइम जो है वो हुकूमत ने फिर भी उनसे नरमी इख्तियार की थी। यहाँ पे तशद्दुद का माहौल ना जुड़ जाए और इमरान खान साहब जो है वो भी एक ज़िद बना के बैठ गए हैं और वो किसी कीमत पे अपोजिशन से बात करने के लिए तैयार नहीं है। तो ये सारी जो बातें हैं ये हुकूमत के लिए ख़तरनाक साबित हो सकती हैं। अपोजिशन तो चलो ठीक है, लेकिन आप आप खुद भी सोचना कि इस सारे मामले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं वो टोटली साइड पे नज़र आ रहे हैं, मुझे कोई फ्रंट पे नज़र नहीं आ रहे। वो खेल तो रहे हैं लेकिन साइडों से खेल रहे हैं। अभी बिल्कुल खुल के सामने जो है वो आ तो गए हैं, इसमें कोई शक नहीं है, वो पीडीएम के साथ हैं, जलसों में साथ है। लेकिन उस तरह से अभी उसने सारी नज़रें जो है वो गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत में जमा ली और आज आज वहाँ पे पीएम साहब भी पहुँच गए हैं, उन्होंने भी कोई ज़ाहिर सी बात है जलसे जुलूस किया है। तो तर्जमान साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब ने उन पर तनकीद की है और इलेक्शन कमीशन से नोटिस लेने की अपील की है कि इमरान खान साहब जो है वो इलेक्शन रूल तोड़ रहे हैं। तो ये आ, मतलब पीएम साहब भी वहाँ पहुँच गए हैं। तो गिलगित बल्तिस्तान की जो इलेक्शन है वो भी अब थोड़ी वहाँ पे चेंजिंग होगी सिस्टम में और देखते हैं अभी वो वहाँ से कौन जीता है। लेकिन मरियम नवाज़ साहिबा ने भी आज ऐलान किया कि वो भी बहुत जल्द गिलगित बल्तिस्तान जाएगी और वहाँ पे ज़ाहिर सी बात है इलेक्शन चल रहे हैं तो वहाँ पे कोई जलसे करेंगे। लेकिन मैं आज फिर आप सब दोस्तों को बताता चलूँ कि इस सारे सिस्टम में हुकूमत के लिए परेशानियाँ बढ़ रही हैं। आने वाले दिनों में हुकूमत पाकिस्तान के लिए परेशानियाँ और बढ़ेंगी, नहीं तो इमरान खान साहब को अपोजिशन से बात करनी पड़ेगी। इमरान खान, मुझे समझ में नहीं आता कि अपोजिशन कोई बयान देती है तो इमरान खान साहब या वफाकी हुकूमत के वुज़रा जो हैं वो एक एक करके उस पर रिएक्ट करते हैं। बजाय मुझे समझ में नहीं आता कि इमरान खान साहब की काबीना में कोई ऐसा बंदा मौजूद नहीं है जो अपोजिशन को सुलझा सके, अपोजिशन और हुकूमत में जो एक तलख कलामी चल रही है उसको थोड़ा ठंडा कर सके। जमहूरी सिस्टम है, जमहूरी सिस्टम को चलने दे, लेकिन ऐसा कोई बंदा मुझे जो है वो वफाकी काबीना में इस वक्त नज़र नहीं आ रहा। समझ नहीं आती कि सारे सिर्फ ज़िद और अना के मसले में क्यों चल रहे हैं, जबकि हुकूमत है आपके पास, आपको तो जो है वो झुक के चलना पड़ता है। हुकूमत आपको अपोजिशन की बातें सुनना पड़ेंगी, लेकिन यहाँ पे अगर कोई अपोजिशन वाला आपको कोई बात कहता है तो आप उसको जो है रिप्लाई में दो बातें और बोल देते हैं। तो इस तरह से हुकूमत को रिएक्ट नहीं करना चाहिए। लेकिन इमरान खान साहब हैं, उनकी अप, जो काबीना है अगर वो रिएक्ट करती है तो फिर वो सोच समझ के रिएक्ट करती है कि उनको इसमें क्या मिलता है, फ़ायदा मिलता है या नुकसान, वो तो वही जान सकते हैं। लेकिन आने वाले दिनों में मैं आपको बताता चलूँ कि वफाकी हुकूमत के लिए परेशानियाँ बढ़ रही हैं और बढ़ सकती हैं और बढ़ेंगी, ये मैं आपको बता दूँ। आने वाले दिनों में अपोजिशन जो है वो बड़ा टफ टाइम देगी हुकूमत पाकिस्तान, मतलब इमरान खान साहब को। और नवाज़ लीग जो है वो दिन ब दिन जो है वो जारियाना मूड में जा रही है। देखते हैं अभी आगे क्या होता है। लेकिन अगर जमात इस्लामी ने भी वो मूड इख्तियार कर लिया तो इमरान खान साहब के लिए बहुत मुश्किल दिन आने वाले हैं। इंशाअल्लाह कल किसी और तजज़िए, किसी और प्रोग्राम के साथ आप सब दोस्तों की खिदमत में हाज़िर होऊंगा। तब तक अपने मेज़बान वक़ार अहमद लुंड को इजाज़त दीजिए। और सबसे जाते जाते मैं आप सब दोस्तों से गुजारिश करूँगा कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियोज़ को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। मुझे आप सब दोस्तों के साथ की ज़रूरत है। पाकिस्तान ज़िंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।